प्रिय विद्यार्थियों, स्नातक प्रथम वर्ष में आज हम भारतेंदु युग और उसकी प्रमुख प्रवृत्तियाँ या उनकी विशेषता पढ़ेंगे। भारतेंदु युग के समय के बारे में आपको पता है 1850 या अठारह सौ सत्तावन से 1900 तक का समय भारतेंदु युग के नाम से जाना जाता है। इसे पुनर्जागरण काल भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें हिंदी का वास्तविक रूप से विकास होना शुरू हुआ था। सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलनों के फलस्वरूप समाज में विद्यमान जाति भेद, छुआछूत, बाल विवाह, सती प्रथा, आडंबर, कुरीतियों की ओर भारतेंदु और उनके साथियों ने पहली बार ध्यान दिया और इसके लिए चेतना संबंधी काव्य लिखा। आर्थिक, धार्मिक, राजनीतिक शोषण के विरुद्ध कवियों ने स्वर्गोष किया तथा रीतिकालीन श्रृंगारिकता, अलग अलंकरण, रीति निरूपण, प्रकृति के उद्दीपन चित्रण से काव्य बाहर निकलकर खुली सांस लेने लगा। पहली बार ऐसे लगा जैसे साहित्य का काव्य लिखा जा रहा है, किसी राज दरबार के लिए नहीं। इस युग के प्रमुख कवियों में भारतेंदु का सर्वश्रेष्ठ स्थान है। इन्होंने कवि वचन सुधा तथा हरिश्चंद्र चंद्रिका नामक पत्रिकाएँ प्रकाशित की और प्रेम सरोवर, वर्षा विनोद, विनय प्रेम पचासा, प्रेम फुलवारी, वेणुगीति आदि सत्तर के लगभग कृतियों में समाज एवं देश जागरण का समावेश किया है। भारतेंदु मंडल के कवि बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन ने नागरी नीरद और आदम आनंद कादम्बिनी पत्रिकाओं का तथा जीर्ण जनपद, आनंद अरुणोदय, हार्दिक हर्षादस, मयंक महिमा, अलौकिक लीला इत्यादि में श्रृंगार, भक्ति, देश प्रेम, समाज का यथार्थ चित्रण किया है। प्रताप नारायण मिश्र ब्राह्मण नामक पत्रिका के संपादक थे। उनकी मन की लहर, प्रेम पुष्पावली, तरपेंताम, श्रृंगार विलास, लोकोक्ति शतक आदि में युग चेतना मिलती है। ठाकुर जगमोहन सिंह ने प्रेम संपत्ति लता, श्याम लता, श्यामा सरोजनी, अंबिकादत्त व्यास ने पावस पचासा, सुकवि सतसई, हो हो होरी, राधा कृष्ण दास ने भारत बारहमासा, देश दशा नामक रचनाओं में तत्कालीन स्थितियों के प्रति अपना यथार्थ दृष्टिकोण प्रस्तुत किया है। अब हम देखते हैं भारतेंदु युग की प्रमुख प्रवृत्तियाँ। भारतेंदु युगीन काव्य में राष्ट्रीयता, सामाजिक उन्मेष, भक्ति भावना, श्रृंगारिकता, प्रकृति चित्रण, हास्य व्यंग्य, रीति निरूपण, समस्या पूर्ति, काव्य अनुवाद एवं खड़ी बोली हिंदी व ब्रज भाषा का काव्य में प्रयोग इत्यादि प्रमुख प्रवृत्तियाँ देखने को मिलती है। सबसे पहले हम लेते हैं राष्ट्रीयता की भावना। भारतेंदु युग की राष्ट्रीयता के दो पक्ष मिलते हैं, देश प्रेम और राजभक्ति। देश प्रेम को जगाने के लिए इस युग में कवियों ने वीर प्रताप, छत्रसाल, शिवाजी की वीरता का गुणगान व्यापक राष्ट्रीय स्तर पर किया। भारत का राजनीतिक आर्थिक शोषण करने वाले अंग्रेजों पर व्यंग्योक्तियां कसते हुए भारतीयों को जगाया। हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा बुलंद किया।
हमारो उत्तम भारत देश राधाचरण गोस्वामी के द्वारा लिखा गया था। धन्य भूमि भारत सब रतननी की उपजावती, ये प्रेमघन के द्वारा लिखा गया था। इन पंक्तियों द्वारा भारतेंदु की विजयिनी विजय वैजयंती, प्रेमघन की आनंद अरुणोदय, प्रताप नारायण मिश्र की महापर्व नया संवत, राधा कृष्ण दास की भारत बारहमासा इत्यादि कविताओं में देशभक्ति की भावना कूट कूट कर भरी हुई है। भारतेंदु ने व्यंग्य किया है अंग्रेज सत्ता पर। भीतर भीतर सब रस चूसे, हँसी हँसी के तन मन धन मूसे, जाहिर बातन में अधिक तेज, क्यों सखी साजन नहीं अंग्रेज। अर्थात उन्होंने इस समस्या पूर्ति के माध्यम से बताया है कि ये अंग्रेज हैं, वो भारत का सारा धन चूस कर ले जा रहे हैं, अर्थात भारतीय जनता का शोषण कर रहे हैं। इसके विपरीत जजिया जैसा कर न लगाने वाले अंग्रेज़ों, महारानी विक्टोरिया, लॉर्ड रिपन की प्रशंसा भी कई कवियों ने की है। कवियों ने उस समय अंग्रेज़ों की चापलूसी में भी कई कसीदे निकाले हैं। भारतेंदु की विजय वल्लरी, रिपनाष्टक, प्रेमघन की हार्दिक हर्षादर्श, राधा कृष्ण दास की जुबिली, मैकडोनाल्ड पुष्पांजलि आदि में अंग्रेजी शासन की उदारता, समाज उत्थानवादी भावना का गुणगान किया गया है। अब हम देखते हैं सामाजिक चेतना। रीतिकालीन कवियों की सामाजिक उपेक्षा की अपेक्षा इस युग के कवियों ने धर्म एवं समाज सुधार आंदोलनों जैसे ब्रह्म समाज, आर्य समाज, थियोसोफिकल सोसाइटी, प्रार्थना समाज से प्रभावित होकर समाज व धर्म में विद्यमान रूढ़ियों, अस्पृश्यता, बाल विवाह, विधवा पुनर्विवाह का भाव, वर्णाश्रम तथा अंधविश्वासों का विरोध किया और उनमें सुधार की बात कही। भारत दुर्दशा में भारतेंदु ने बहुत हमने फैलाए धर्म, बढ़ाया छुआछूत का कर्म, ऐसी पंक्तियाँ लिखी हैं। मन की लहर में प्रताप नारायण मिश्र ने कौन करे जो नहीं कसकत, सुनी विपत्ति बाल विधवन की, यह लाइन लिखी है कि विधवाओं की विपत्ति को सुनकर सभी का कलेजा कसकने लगता है। इसकी ऐसी पंक्तियाँ लिखकर सभी लोगों का ध्यान आकर्षित करने की कोशिश की है। स्वदेशी वस्तुओं का समर्थन व विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करते हुए इन्होंने तत्कालीन आर्थिक गरीबी की दुर्दशा पर आँसू बहाए और सामाजिक उन्मेष का परिचय दिया। जैसे रोवहु सब मिली आवहु भारत भाई, हा हा भारत दुर्दशा देखी न जाई। अर्थात भारतेंदु ने कहा है कि हम केवल आँसू बहा सकते हैं भारत की दुर्दशा पर, बाकी कुछ कर नहीं सकते। प्रताप नारायण मिश्र ने भी कहा है, तब ही लख्यो जह रहो एक दिन कंचन बरसत, तह चौथाई जन रूखी रोटी हूँ को तरसत। अर्थात इन्होंने भी व्यंग्य करते हुए कहा है कि जहाँ एक दिन सोना बरसता था, अर्थात जिस देश को सोने की चिड़िया कहा जाता था, उसी देश में आज चौथाई लोग हैं वो सूखी रोटी के लिए तरस रहे हैं। धार्मिक चेतना देखते हैं। इस युग के कवियों ने रीतिकाल की विलासपूर्ण भक्ति से स्वयं को अलग रखते हुए राष्ट्र प्रेम समन्वित भक्ति भावना अपनाई। निर्गुण भक्ति, वैष्णव भक्ति एवं राष्ट्र प्रेम समन्वित भक्ति तीनों का समन्वय करते हुए इन्होंने धार्मिक चेतना जगाई। निर्गुण भक्ति में संसार की निरर्थकता, नश्वरता, विषय वासनाओं की निंदा की गई। वहीं सगुण भक्ति में राम कृष्ण की उद्धारक भावना का गुणगान किया।
हरिनाथ पाठक की श्री ललित रामायण, बाबू तोताराम की राम रामायण, प्रेमघन की अलौकिक लीला, अंबिकादत्त व्यास की कर्णस्वद, भारतेंदु हरिश्चंद्र की जैन कुतूहल में धार्मिक विद्वेष को त्याग कर सच्ची भक्ति भावना पर बल दिया गया। भारत की उद्धार की कामना कवियों ने इस प्रकार से की है कि कहाँ करुणा निधि केशव सोए, जागत नहीं अनेक जतन करी भारतवासी रोए। तो भगवान से पुकार करते हैं कि भारतवासी कितने जतन कर चुके हैं आपको जगाने के लिए, हे करुणा निधि केशव आप कहाँ सोए हुए हो। प्रताप नारायण मिश्र भी कहते हैं अब भारत भारतवासिन पे दीन दयाल दया करिए, अर्थात सब कुछ भगवान के भरोसे छोड़ देते हैं, उन्हें जो मानव है उनसे अपेक्षा कम रहती है, इसलिए वो सब कुछ भगवान को समर्पित कर देना चाहते हैं। अब हम अगला पॉइंट देखते हैं, प्रकृति चित्रण। भारतेंदु युग में भारतेंदु हरिश्चंद्र एवं ठाकुर जगमोहन सिंह ने प्रकृति की नैसर्गिक छटा का सूक्ष्म निरीक्षण करते हुए उनका स्वतंत्र चित्रण किया है। इनमें से भी जगमोहन सिंह का प्रकृति चित्रण पूर्णतः स्वतंत्र रूप में मिलता है। भारतेंदु की बसंत होली, अंबिकादत्त व्यास की पावस पचासा आदि में वर्षा ऋतु का आलंबनात्मक चित्रण हुआ है। आप जानते हो आलंबन और उद्दीपन। उद्दीपन तो वो चित्रण होता है जिसमें किसी दूसरे विषय को पुष्ट करने के लिए प्रयोग किया जाता है, और आलंबन चित्रण वो होता है जिसका वास्तविक रूप से उद्देश्य ही केवल प्रकृति चित्रण करना ही होता है। तो इन्होंने अंबिका दत्त व्यास ने आलंबनात्मक चित्रण किया है। इसके बावजूद अधिकांश कवियों ने प्रकृति को नायक नायिका की श्रृंगारिक मनोदशाओं, सामाजिक उद्बोधन एवं नीति कथन में दबा दिया, जिससे वो स्वतंत्र रूप में सजीव न बन सकी। प्रकृति का एक आलंबनात्मक चित्रण देखिए जो भारतेंदु और ठाकुर जगमोहन सिंह ने किया है। सबसे पहले भारतेंदु, नव उज्ज्वल जलधार हार हीरक सी सोती, बिच बिच छैरती बूंद मध्य मुक्तानी पोती। अर्थात इसमें वर्षा ऋतु का वर्णन किया गया है। वर्षा की जो बूंदें हैं वो किस प्रकार मोतियों सी दिखाई दे रही हैं, ऐसा स्वतंत्र वर्णन इसमें किया गया है। ठाकुर जगमोहन सिंह ने क्या कहा देखो, पहाड़ अपार कैलाश के कोटिन ऊंची शिखा लगी अंबर चूम, निहारत दीठी भर में पगिया गिरी जात उतंगता ऊपर झूम। अर्थात उन्होंने पर्वत की जो उतुंगता है, ऊंचाई है, उसका सुनहरा वर्णन किया है कि कैसे वो आकाश को चूमने के लिए तैयार है, अर्थात कितने विशाल हैं, कितनी उनकी ऊंचाई है। अब हम आगे देखते हैं श्रृंगारिकता। यद्यपि भारतेंदु युगीन कविता रीतिकाल की विलासिता घोर श्रृंगारिकता से बाहर निकली, किंतु उसमें भक्तिकालीन कृष्ण काव्य की माधुर्य, श्रृंगारिकता, रीतिकाल की नक्शिक, षड ऋतु, नायिका भेदवर्ती तथा उर्दू कविता की प्रेम की विरह व्यंजना का समावेश भी होता रहा। इस काल के कवि रीतिकालीन श्रृंगारिकता से पूर्णतः मुक्त नहीं हो पाए। भारतेंदु की प्रेम सरोवर, प्रेम माधुरी, प्रेम तरंग, प्रेमघन की युगल मंगल स्तोत्र, ठाकुर जगमोहन सिंह की प्रेम संपत्ति लता आदि में श्रृंगारिकता के विविध चित्र मिलते हैं। ठाकुर जगमोहन सिंह को इसमें विशेष सफलता मिली। देखिए, अब यूं उर आवत है सजनी, मिली जाऊं गरे लगे के छतियाँ, मन की करी भांति अनेकन ओ, मिली कीजिए री रस की बतियाँ। हम हरी अरी करी कोटि उपाय, लिखी बहु नेह भरी पतियाँ। जगमोहन मोहनी मूर्ति के बिना कैसे कटे दुख की रतियाँ। अर्थात इसमें बताया गया है कि योग श्रृंगार का वर्णन है कि इस योग श्रृंगार के वर्णन में बताया गया है कि संयोग की जो यादें हैं वो याद करके कह रहा है कि उस मोहन मूर्ति के बिना अर्थात उसके दर्शन के बिना ये जो रातें हैं ये दुखदाई हैं, ये नहीं कट सकती, अर्थात इसको कैसे काटा जाए। आगे देखो हास्य व्यंग्य। भारतेंदु युग के अधिकांश कवि जिंदा दिली एवं ताजगी का जीवन जीने वाले कवि थे। इस युग के कवियों ने पाश्चात्य शिक्षा प्राप्त युवक युवतियों, विदेशी शासन, पश्चिमी सभ्यता, सामाजिक अंधविश्वासों, रूढ़ियों इत्यादि पर हास्य व्यंग्य करते हुए इनकी कड़ी खबर ली। पैरोडी, छापा एवं गाली ये इनकी व्यंग्य गीत गीतियों के मुख्य वर्ग किए जा सकते हैं। इंदर सभा के गीतों की पैरोडी के आधार पर बंदर सभा के गीत भारतेंदु ने लिखे हैं। यद्यपि ये सभी हास्य व्यंग्य की ही प्रवृत्तियाँ हैं। उर्दू का छापा है है उर्दू हाय हाय, कहाँ सिदारी हाय हाय, पंक्तियों के द्वारा उर्दू मारी गई आदि पर व्यंग्य किया गया है। समदिन मधुमास की रचना उन्होंने गाली शैली पर की। नए जमाने की मुकरी में भारतेंदु तथा हरगंगा बुढ़ापा आदि में प्रताप नारायण ने सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक विद्रूपताओं पर व्यंग्य किया है। अब शराब पर व्यंग्य किया है वो देखिए। मुँह जब लागे तब ना ही छूटे, जाति मान धन सब कुछ लूटे, पागल करी मोही करे खराब, क्यों सखी साजन नहीं शराब। अर्थात शराब के दुर्गुणों को बताया गया है यहाँ पर। अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त निठल्ले युवकों पर देखो कैसे व्यंग्य किया गया है। जग जाने इंग्लिश हमें वाणी वस्त्र ही दोय, मिटे बदन कर श्याम रंग जन्म सुफल तब होय। अर्थात इसमें बताया गया है कि केवल अंग्रेजी पढ़ लेना ही जन्म को सफल होना बताया गया है, बाकी काम धाम कुछ नहीं है। अब अगला तो पॉइंट देखते हैं, रीति निरूपण। इस युग में श्रृंगारिकता की भांति रीतिकाल की रीति निरूपण प्रवृत्ति का भी अनेक कवियों ने निर्वाह किया है। नायक नायिका भेद, काव्य एवं कवि भेद, अलंकार, शब्द शक्ति, रीति, छंद, रस, काव्य गुण, काव्य दोष इत्यादि रीति विषयक काव्य के उपकरणों पर लच्छीराम भट्ट, कविराज मुरारीदान, बाल गोविंद मिश्र, प्रताप नारायण मिश्र ने यथोचित विचार किया है। इस दृष्टि से लच्छीराम के महेश्वर विलास, रामचंद्र भूषण, रावणेश्वर कल्पतरु, मुरारीदान का जसवंत जसोभूषण, बाल गोविंद का भाषा संत प्रकाश, प्रताप नारायण मिश्र का रस कुसुमाकर ये विशेषतः उल्लेखनीय है। अब हम देखते हैं समस्या पूर्ति। भारतेंदु युग के काव्य में रीतिकाल की समस्या पूर्ति नामक प्रवृत्ति भी समाविष्ट मिलती है, यद्यपि ये इस काव्य की प्रमुख विशेषता मानी जाती है। इस युग के कवियों ने अपनी प्रतिभा का लोहा समस्या पूर्ति से मनवाया था। इससे नवीन कवियों को आगे बढ़ने की प्रेरणा मिली, वहीं पुराने प्रतिष्ठित कवियों का मान सम्मान भी इससे बढ़ा।
भारतेंदु की कविता वर्धिनी सभा जो काशी में है, कानपुर का रसिक समाज, निजामाबाद का कवि समाज, इसमें नित्य प्रति प्राचीन श्रृंगारिक तथा नवीन सामाजिक विषयों पर समस्या पूर्ति होती रहती थी। प्रताप नारायण, भारतेंदु, प्रेमघन, अंबिका दत्त व्यास, लच्छीराम, विजयानंद त्रिपाठी, बलबीर, गंगाधर, गोविंद गिल्ला भाई, इनकी समस्या पूर्तियाँ उस समय पर्याप्त लोकप्रिय हुई। प्रताप नारायण मिश्र की पपीहा जब पूछिए पीव कहा, ये समस्या पूर्ति देखिए। वैसे मैं आपको बता दूँ, समस्या पूर्ति क्या होती है कि उसमें पहले एक लाइन दी जाती है, कोई भी लाइन किसी कवि के द्वारा उठाकर दे दी जाती है और उस लाइन को पूरी करने के लिए उससे पहले तीन चार पंक्तियाँ और जोड़नी पड़ती हैं और अंत में उसी लाइन का प्रयोग किया जाता है। इसे हिंदी में हम समस्या पूर्ति कहते हैं। तो प्रताप नारायण मिश्र की समस्या पूर्ति देखिए, उसकी पंक्ति थी पपीहा जब पूछी है पीव कहा, तो उसकी पूर्ति किस प्रकार से की है उन्होंने। बन बैठी है मान की मूर्ति सी, मुख खोलत बोले नैना ही नहा, तुम ही मनुहारी के हार परे, सखियान की कौन चलाई तहा। बरसा है प्रताप जू धीर धरो, अब लो मन को समझायो जहाँ, ये ब्यारी तबे बदलेगी कछु पपीहा जब पूछी है पीव कहा। देखो कितनी सुंदर समस्या पूर्ति इसमें की गई है। तो ऐसी समस्या पूर्ति भारतेंदु युग में की जाती थी। काफिर हैं वे जो बंदे ने इस्लाम के, इन पर समस्या पूर्ति देखिए। लाभ के मनिंद है गेसु मेरे घनश्याम के, काफिर हैं वे जो बंदे ने इस्लाम के। ताकि इस प्रकार से समस्या पूर्ति होती रहती थी, गोष्ठियाँ चलती रहती थी, उस गोष्ठियों में साहित्य सेवा की जाती थी और नई नई समस्या पूर्ति होती रहती थी। अब काव्य अनुवाद, ये काव्य अनुवाद भी भारतेंदु युग में मुख्य रूप से प्रचलित था। इसमें संस्कृत के जो प्रसिद्ध काव्य हैं उनका काफ़ी अनुवाद किया गया। बंगला भाषा से भी अनेक नाटक वगैरह है उसका अनुवाद हुआ था। स्वयं भारतेंदु हरिश्चंद्र ने आठ नाटकों का अनुवाद किया था। अगला हम देखते हैं कला शिल्प। भारतेंदु युग के काव्य का कला शिल्प काव्य रूप, भाषा, अलंकार, छंद में विभाजित करके समझा जा सकता है। काव्य रूप की दृष्टि से इस युग में मुख्यतः मुक्तक काव्य ही लोकप्रिय रहा। यद्यपि प्रबंध काव्य लिखे गए लेकिन संख्या में कम थे, किंतु प्रबंध काव्य प्रगीत, पदशैली, व्यंग्य, गीति, उर्दू की गाली, स्यापा, पैरोडी आदि का भी इस युग के कवियों ने नवीन प्रयोग किया। अंबिकादत्त व्यास की कर्णस्वत, हरिनाथ पाठक की श्री ललित रामायण, प्रेमघन की मयंक महिमा ये प्रबंध कृतियाँ हैं। अंबिकादत्त व्यास की सुकवि सतसई सतसई परंपरा की करती है। ठुमरी, लावणी, मलार, राग रागिनियों की प्रगीत मुक्तक, लोक संगीत पदशैली, उर्दू की स्यापा, पैरोडी नामक व्यंग्य गीतियाँ भी काफ़ी प्रसिद्ध रही है।
अब हम भाषा की चेतना के बारे में हम देखते हैं कि भाषाई चेतना की दृष्टि से भारतेंदु हरिश्चंद्र ने हिंदी भाषा को काव्य भाषा के रूप में अपनाया। उन्होंने स्पष्टतः घोषित किया था कि निज भाषा उन्नति अहे, सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत नहीं हिये को सूल। अर्थात उन्होंने कहा है कि हम अपनी भाषा में जिस प्रकार अपने भावों को व्यक्त कर सकते हैं, उतने किसी भी भाषा में नहीं कर सकते, चाहे कोई सी भी भाषा पढ़ लो। इस खड़ी बोली हिंदी में अवधी, ब्रज, बुंदेलखंडी, भोजपुरी, उर्दू, फारसी एवं अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग भी खुलकर किया गया। भाषा में रागात्मकता, पदलालित्य, चित्रमयता, प्रतीकात्मकता आदि विशेषताएं मिलती हैं। लोकोक्ति मुहावरों से भाषा व्यावहारिक लगती है। अयोध्या प्रसाद खत्री ने तो खड़ी बोली का आंदोलन ही चला दिया था खड़ी बोली के समर्थन में। इनके बावजूद अधिकांश काव्य रचनाएं ब्रज भाषा में ही होती रही। इसका कारण था ब्रज भाषा की मधुरता और पदलालित्य। अर्थात ब्रज भाषा सुनने में इतनी मधुर होती थी कि काव्य के लिए सहज ही कवि ब्रज की ओर आकर्षित हुआ करता था। छंद एवं अलंकारों में भी यह युग नवीनता का समर्थक रहा। कवियों ने गेय पद शैली, मुक्तक शैली अपनाते हुए भी दोहा, चौपाई, सोरठा, रोला, कुंडलिया, हरिगीतिका जैसे मात्रिक एवं कवित सवैया, मंदाक्रांता, वंशत, वसंत तिलका जैसे वर्णित छंदों को बेहिचक अपनाया है। इस काल के कवियों ने अपनी रचनाओं को अधिकाधिक आकर्षक बनाए के बनाने के लिए उपमा, उत्प्रेक्षा, अनुप्रास, यमक, श्लेष, संदेह आदि शब्द एवं अर्थालंकारों का चमत्कारक प्रयोग किया है। सारांश में भारतेंदु युगीन काव्य में एक तरफ रीतिकालीन श्रृंगारिकता, रीति निरूपण, समस्या पूर्ति, प्रकृति का उद्दीपन चित्रण मिलता है, तो दूसरी तरफ सामाजिक, धार्मिक, राष्ट्रीय चेतना, भाषाई चेतना आदि को भी उन्होंने युग के अनुरूप अपनाया है। धन्यवाद।